jammu kashmir में एक बार फिर बैक टू बैक आतंकी हमले हुए हैं। अनंतनाग के बाद भी किश्तवाड़ इलाके में भी आतंकी हमलों में encounter जारी है। अनंतनाग में आतंकियों के सुरक्षा बलों के सर्च ऑपरेशन के दौरान टारगेट अटैक किया है, तो वहीं किश्तवाड़ में पुलिस स्टेशन एरिया के पास गोलीबारी हुई है। अनंतनाग के अहलान गागरमांडू एरिया में सेना ने घेराबंदी कर दी है। जंगलों में छिपे आतंकियों की तलाश में इस वक्त सबसे बड़ा ऑपरेशन लॉन्च किया गया है। टेररिस्ट हमले में दो जवान शहीद हुए हैं, जबकि एक जवान घायल हुआ है। आतंकियों की फायरिंग में एक स्थानीय नागरिक की भी जान चली गई है। डोडा पीर पंजाल के रीजन से सटे इन पहाड़ों में अब फोर्सेस ज्वाइंट ऑपरेशन चला रहे हैं। दो से तीन ट्रेन पाकिस्तानी आतंकियों की तलाश जारी है। दस हजार फीट से ज्यादा हाइट वाले इन पहाड़ों में कई गुफाएं हैं जो सेना के लिए चैलेंज बनी हुई हैं। आतंकी इन्हीं गुफाओं को अपने सेफ हेवन बनाकर सर्वाइव कर रहे हैं। अनंतनाग और किश्तवाड़ में आतंकियों से मुठभेड़ जारी है। हमारे रिपोर्टर मंजूर मीर अनंतनाग में ग्राउंड जीरो पर मौजूद हैं। सीधे उन्हीं से जानते हैं encounter और सर्च ऑपरेशन पर ताजा हालात।
कोकरनाग के अहलन इलाके में सुरक्षा बलों का सर्च ऑपरेशन आज दूसरे दिन भी जारी है। कल दोपहर करीबन दो बजे के आसपास सुरक्षा बलों को ये इनपुट्स मिले थे कि कोकरनाग के इन गंडोल के जंगलों में कुछ मिलिटेंट्स छुपे हुए हैं। हालांकि सर्च ऑपरेशन जो है वो पाँच अगस्त से ही इस पूरे इलाके में जारी था, लेकिन दो बजे के आसपास मिलिटेंटों के साथ इस जगह पर कंटैक्ट हुआ, जिसके बाद एक ज़बरदस्त मुठभेड़ हुई और मुठभेड़ के दौरान इनिशियल स्टेज में सेना के तीन जवान और दो स्थानीय नागरिक घायल हुए, जिनमें से सेना के दो जवान और एक स्थानीय नागरिक जो है जख्मों की ताब न लाकर वो दम तोड़ बैठे हैं। और उसके बाद इस पूरे इलाके में सर्च ऑपरेशन जो है वो बड़े पैमाने पर चलाया जा रहा है। हम जिस जगह पर खड़े हैं ये लास्ट पॉइंट है और यहाँ से वो स्पॉट जो है शुरू हो जाता है। ये तस्वीर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जम्मू कश्मीर पुलिस और, और आर्मी की जो टुकड़ी है वो यहाँ पर लगा दी गई है और सर्च ऑपरेशन जो है वो बड़े पैमाने पर चलाया जा रहा है। ये तस्वीर आप देख सकते हैं, ये गंडोल के वो पहाड़ है और इन पहाड़ों के साथ डोडा और किश्तवाड़ जो है वो कनेक्ट हो जाता है। और आर्मी ने जो सूचना दी थी उसके मुताबिक डोडा से एक ग्रुप जो था जिन्होंने 24 जुलाई को वहाँ पर सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला किया था और बाद में उन्होंने पीर पंचाल के इस रेंज को जो है शिफ्ट किया था और वो इन्हीं जंगलों के रास्ते से यहाँ तक पहुँचने में कामयाब हो गए थे। क्योंकि ये जो पहाड़ आप देख रहे हैं ये डोडा उसके साथ साथ किश्तवाड़ और साउथ कश्मीर को कनेक्ट करते हैं और इस तरह के पहाड़ों से मिलिटेंटों का आना जाना जो है बिल्कुल आसान होता है। और इन पहाड़ों में मिलिटेंटों का छुपना निसंदेह ही सुरक्षा एजेंसियों के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज रहता है। हालांकि 1990 के दशक में जब कश्मीर में मिलिटेंसी का आगाज़ हुआ था तो मिलिटेंट्स इन पहाड़ों का इस्तेमाल नहीं बल्कि रिहायशी इलाकों का इस्तेमाल 2018 तक करते थे। लेकिन 2018 में जो है हिज़बुल मुजाहिदीन, जैश ए मोहम्मद, लश्कर तैयबा के सभी टॉप कमांडर्स जो है मार गिराए गए ऑपरेशन ऑल आउट के तहत। और उसके बाद 2019 के बाद मिलिटेंटों ने जो है एक नई रणनीति अपनाई और एक नई रणनीति के तहत मिलिटेंट्स जो है अब इस तरह के जंगलों का इस्तेमाल करते हैं।
जम्मू कश्मीर के सांबा में इस वक्त बड़ी बैठक चल रही है। डीजीपी आरआर स्वैन और आईजी बीएसएफ ने डिफेंस ग्रुप के साथ एक बैठक की है। उन्होंने बॉर्डर एरिया पर पल पल की नजर रखने के अपडेट दिए हैं। विलेज डिफेंस ग्रुप के और बॉर्डर एरिया पर पल पल की नजर रखने के निर्देश दिए हैं। आतंकियों के खिलाफ पुलिस और बीएसएफ ज्वाइंट ऑपरेशन चला रहे हैं। किस तरह से सांबा में डीजीपी और आईजी बीएसएफ की बैठक चल रही है। दोनों ने अब विलेज डिफेंस ग्रुप जो है, जो विलेज पर निगरानी रखने का काम करता है और बॉर्डर एरिया पर कड़ी नजर रखने के निर्देश दिए हैं। तो बड़ी कार्रवाई के खिलाफ तैयारी के मोड में है अब सुरक्षा बल।
तरीके से उनके हौसला अफजाई के लिए भी हमने सिस्टम बनाया।
सर, दुश्मन को क्या जवाब रहेगा सर आपका?
हो गया ना अब।
किश्तवाड़ में encounter चल रहा है, क्या अपडेट है? किश्तवाड़
नहीं, वो, वो, वो एडीजीपी एडीजीपी बता देंगे अभी। एडीजीपी अभी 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 वो सब ऑपरेशंस जो है वो अनफोल्ड कर रहा है, वहां पे चल रहा है, वो उसकी कंक्लूजन में नहीं आया हुआ है। एक वहां पे आईजी साहब जो कश्मीर के हैं उन्होंने शायद ब्रीफिंग दी है। मेरे ख्याल में उनके पास उसकी डिटेल्स ज़्यादा है, जो माइक्रो डिटेल्स, ब्रॉड डिटेल्स ये था कि आर्मी और उसकी पुलिस की मिलके एक वहाँ पे एक ऑपरेशंस इंफॉर्मेशन के बुनियाद पर एक ऑपरेशन जारी हुआ था।
हमारे रिपोर्टर जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में चल रहे encounter साइट पर मौजूद हैं। encounter में क्या क्या अड़चने आ रही हैं जानते हैं सीधे ग्राउंड जीरो से।
जम्मू कश्मीर में मिलिटेंसी का चेहरा पूरी तरह से बदलता हुआ दिखाई दे रहा है। मिलिटेंट्स अपनी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए अब एक नई रणनीति के तहत काम कर रहे हैं। वो रिहायशी इलाकों को छोड़कर जंगलों में अपनी पनाहगाह बना रहे हैं और इसका इशारा पिछले कुछ महीनों से साफ तौर पर देखा जा रहा है कि मिलिटेंट ज़्यादा से ज़्यादा समय जो है ऐसे जंगलों में बिता रहे हैं, जिन जंगलों में पहाड़ों पर छोटी-छोटी गुफाएं बनी हुई है और ज़्यादा से ज़्यादा समय निकालकर सुरक्षा बलों को टारगेट कर सके और अपनी मौजूदगी का एहसास दिला दे। इस तरह की तस्वीर जो है पिछले कुछ महीनों से जम्मू कश्मीर में देखी जा रही है। आप ये तस्वीर देख सकते हैं, ये पीर पंचाल की पहाड़ियां हैं और इन्हीं पहाड़ियों से क्रॉस करके मिलिटेंट्स जो है अब ज़्यादा तादाद में कश्मीर पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं और साथ ही साथ जम्मू रीजन में अपनी बेस बना रहे हैं। किश्तवाड़ डोडा में जो हाल ही में जो बड़े मिलिटेंट हमले हुए हैं आ, वो इन्हीं पहाड़ियों के बीच में हुए हैं और सुरक्षा बलों को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुंचाया जा सके इसलिए मिलिटेंट जो है इन जंगलों का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये मिलिटेंट जो है वेल ट्रेन मिलिटेंट्स है, जंगलों में किस तरह से रहना है, आ, किस तरह से सुरक्षा बलों पर अटैक करना है, ये सारी ट्रेनिंग जो है आ, इन मिलिटेंटों को मिली है। ये मिलिटेंट आधुनिक हथियारों से लैस है। दरअसल इन पहाड़ों में, इन जंगलों में रहने से जो है मिलिटेंट ज़्यादा से ज़्यादा समय तक जो है अपनी प्रेजेंस दिखाने की कोशिश में लगे हुए हैं और डोडा और किश्तवाड़ में यही कारण है कि वहाँ सिक्योरिटी फोर्सेस को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा है। दरअसल ये जो इलाके हैं ये रिहायशी इलाकों से बिल्कुल कट ऑफ है, क्योंकि इस तरह के जंगलों में मिलिटेंटों की मूवमेंट तभी देखी जाती है जब मिलिटेंट किसी ज़रूरी सामान के लिए जो है नीचे की तरफ आते हैं। और इन इलाकों में सबसे खास बात यह है कि यहाँ पर नदी और नाले बहते हैं और इन नदी नालों को क्रॉस करते ही जो है मिलिटेंट जो है एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंच जाते हैं, सुरक्षा बलों के घेराव से बिल्कुल दूर रहते हैं, उनकी नज़रों से दूर रहते हैं। और यही कारण है कि मिलिटेंट अब जो है ओजीडब्ल्यू, जो ओजीडब्ल्यू उस कश्मीर में मिलिटेंटों के लिए काम करते थे, उनको साथ लेकर नहीं चलते हैं, कम्युनिकेशन का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, बल्कि इन्हीं जंगलों में रहते हैं। और तभी इनकी मूवमेंट का पता चलता है जब वो इन जंगलों से नीचे रिहायशी इलाकों की तरफ आते हैं और उसके बाद इस तरह के ऑपरेशंस जो है देखने को मिल रहे हैं।
ये आतंकी रिहायशी इलाकों से दूर ऊंची पहाड़ियों पर अपने ठिकाने बना चुके हैं और ये यहाँ पहाड़ों में मौजूद जो केव्स हैं, नेचुरल केव्स हैं, वहाँ 500 से भी ज्यादा तादाद में नेचुरल केव्स हैं, वहाँ रह रहे हैं। सुरक्षा बलों को इन आतंकियों को मार गिराने में इतना समय कैसे लग रहा है, जानते हैं ग्राउंड जीरो से हमारे रिपोर्टर मंजूर मीर से।
सर्च ऑपरेशन के दौरान ही कल मिलिटेंट्स की मूवमेंट का पता चला और जिसके बाद यहां पर एक ब्रीफ encounter कल हुआ, जिसमें इनिशियल स्टेज में जो है सिक्योरिटी फोर्सेस को नुकसान उठाना पड़ा। दरअसल ये जो इलाका है, इसको देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो ऊंचे ऊंचे पहाड़ है, मिलिटेंट्स जो है करीब दस हज़ार फीट की ऊंचाई पर है। और मेरे सामने आप जो ये पहाड़ देख रहे हैं, इन पहाड़ियों के पीछे में डोडा का रीजन पड़ता है और ये राइट साइड वाला जो पहाड़ है ये साउथ कश्मीर को कनेक्ट करता है। और मिलिटेंटों की यही कोशिश थी कि वो डोडा को क्रॉस करके जो है साउथ कश्मीर में दाखिल हो जाए, लेकिन उनकी वो कोशिश जो है नाकाम हो गई। हालांकि पिछले कुछ समय से हम देख रहे हैं कि मिलिटेंट्स जो है एक नई रणनीति के तहत जो है अब आ, मिलिटेंट गतिविधियों को अंजाम देते हैं, उनकी ये कोशिश रहती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है सिक्योरिटी फोर्सेस को नुकसान पहुंचाए, रिहायशी इलाकों का कम इस्तेमाल करते हैं और इन्हीं घने जंगलों का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये वो इलाके हैं जहां पर आप आसानी से एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंच जाते हैं। लोकल मिलिटेंट्स की संख्या अब बेहद कम है, इसलिए जो फॉरेन मिलिटेंट्स है, जो पाकिस्तानी मूल के मिलिटेंट्स हैं, वो इस तरह के जंगलों में जो है छुप जाते हैं।